हाय दोस्तों, आज हम जानेंगे जीएस के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में जो आजकल एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एक, भारतीय रिजर्व बैंक की प्रारंभिक शेयर पूंजी क्या थी? ए पाँच करोड़, बी दस करोड़, सी पंद्रह करोड़, डी बीस करोड़। इसका सही आंसर है ए यानी कि पाँच करोड़। क्वेश्चन नंबर दो, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है? A C S E, B N S E, C D S E, D B S E. इसका सही आंसर है डी यानी कि B S E, Bombay stock exchange. Question number तीन, भारत के संविधान के मूल दस्तावेज को किसके द्वारा हाथ से लिखा गया था? A doctor Bhimrao Ambedkar, B Prem Bihari Narayan Raizada, C doctor Rajendra Prasad, D Mahatma Gandhi. इसका सही आंसर है B Prem Bihari Narayan Raizada. Question number चार, भारत का सबसे ऊंचा बांध टिहरी किस नदी पर स्थित है? A Bhagirathi, B Alaknanda, C Ganga, D Krishna. इसका सही आंसर है ए यानी कि भागीरथी नदी। क्वेश्चन नंबर पाँच, वह प्रणाली जिसमें वस्तुओं और सेवाओं के आदान प्रदान के माध्यम से व्यापार किया जा सकता है कहलाती है। ए वस्तु विनिमय प्रणाली, बी मौद्रिक प्रणाली, सी माल प्रणाली, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ए यानी कि वस्तु विनिमय प्रणाली। क्वेश्चन नंबर छः, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्यों को नामित किया जाता है? ए दस, बी पाँच, सी ग्यारह, डी बारह। इसका सही आंसर है डी यानी कि बारह। क्वेश्चन नंबर सात, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत के राज्य क्षेत्र में उत्पन्न होती है और समाप्त होती है? A Chambal, B Sindhu, C Kosi, D Brahmaputra. इसका सही आंसर है ए यानी कि चंबल नदी। क्वेश्चन नंबर आठ, राज्यसभा की बैठकों का सभापति कौन होता है? ए राष्ट्रपति, बी उपराष्ट्रपति, सी प्रधानमंत्री, डी प्रवक्ता। इसका सही आंसर है बी यानी कि उपराष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर नौ, सर एडविन मॉन्टेग्यू और वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? ए भारत सरकार अधिनियम अठारह बी भारतीय परिषद अधिनियम 1909, सी भारत सरकार अधिनियम 1919, डी भारत सरकार अधिनियम 1935। इसका सही आंसर है सी यानी कि भारत सरकार अधिनियम 1919। क्वेश्चन नंबर 11, निम्नलिखित में से कौन सी नदी मीठे पानी की डॉल्फिन का घर है? A Chambal, B Sindhu, C Ganga, D Brahmaputra. इसका सही आंसर है सी यानी कि गंगा। क्वेश्चन नंबर 12, किस नदी को तिब्बत में तसांगपो के नाम से भी जाना जाता है? A Ganga, B Sindhu, C Teesta, D Brahmaputra. इसका सही आंसर है डी यानी कि ब्रह्मपुत्र। क्वेश्चन नंबर 13, मध्य प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा शहर शिप्रा नदी के तट पर स्थित है? A Bhopal, B Ujjain, C Gwalior, D Jabalpur. इसका सही आंसर है बी यानी कि उज्जैन। क्वेश्चन नंबर 14, निम्नलिखित में से कौन सी राष्ट्रीय आय को मापने की एक विधि है? ए व्यय विधि, बी आय विधि, सी उत्पाद विधि, डी सभी। इसका सही आंसर है डी यानी कि सभी। क्वेश्चन नंबर 15, व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? A Subhash Chandra Bose, B Jawaharlal Nehru, C Vinoba Bhave, D Motilal Nehru. इसका सही आंसर है सी यानी कि विनोबा भावे। क्वेश्चन नंबर 16, भारत का सबसे पुराना उच्च न्यायालय है? ए मद्रास उच्च न्यायालय, बी कलकत्ता उच्च न्यायालय, सी इलाहाबाद उच्च न्यायालय, डी बम्बई उच्च न्यायालय। इसका सही आंसर है बी यानी कि कलकत्ता उच्च न्यायालय। क्वेश्चन नंबर 17, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? A Swami Vivekananda, B Raja Rammohan Roy, C Keshav Chandra Sen, D Ramakrishna Paramahamsa. इसका सही आंसर है ए यानी कि स्वामी विवेकानंद। क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में से किस वायसराय के समय में साइमन कमीशन ने भारत का दौरा किया था? A Lord Irwin, B Lord Chelmsford, C Lord Wood, D Lord Willingdon. इसका सही आंसर है ए यानी कि लॉर्ड इरविन।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा धार्मिक समुदाय मुख्य रूप से पतेती उत्सव मनाता है? ए हिंदू, बी मुसलमान, सी सिख, डी पारसी। इसका सही आंसर है डी यानी कि पारसी। क्वेश्चन नंबर बीस, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार त्रिपुरा से संबंधित है? A Wangala, B Kangchingba, C Bihu, D Kharchi Puja. इसका सही आंसर है डी यानी कि खर्ची पूजा। क्वेश्चन नंबर एक, जाइलम निम्नलिखित में से किसके परिवहन में सहायता करता है? ए भोजन, बी पानी, सी पोषक तत्व, डी ए तथा बी दोनों। इसका सही आंसर है बी यानी कि पानी। क्वेश्चन नंबर दो, पांच जगत वर्गीकरण का प्रस्ताव किसने दिया? A Ernst Mayr, B R H Whittaker, C M W Beijerinck, D D I Ivanovsky. इसका सही आंसर है बी यानी कि R H Whittaker. Question number तीन, गैलीलियो के गिरते पिंड के नियम को और किस नाम से जाना जाता है? ए गति का नियम, बी न्यूटन का पहला नियम, सी न्यूटन का दूसरा नियम, डी न्यूटन का तीसरा नियम। इसका सही आंसर है बी यानी कि न्यूटन का पहला नियम। क्वेश्चन नंबर चार, निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र धातु भट्टियों के अंदर के तापमान को मापने के लिए सबसे उचित है? A pyrometer, B thermocouple, C thermometer, D thermistor. इसका सही आंसर है ए यानी कि पायरोमीटर। क्वेश्चन नंबर पाँच, लैन का असंक्षिप्त रूप क्या है? A line area network, B liner area network, C local area network, D land area network. इसका सही आंसर है सी यानी कि local area network. Question number छः, भारत के किस राज्य के पास सबसे लंबा समुद्री तट है? A Kerala, B Gujarat, C Rajasthan, D Tamil Nadu. इसका सही आंसर है बी यानी कि गुजरात। क्वेश्चन नंबर सात, निम्नलिखित में से पौधे के किस भाग में कक्षीय कली विकसित होती है? ए फल, बी पत्ती, सी शाखा या फूल, डी जड़ें। इसका सही आंसर है सी यानी कि शाखा या फूल। क्वेश्चन नंबर आठ, चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ टावर ऑफ विक्ट्री किसने बनवाया था? A Maharana Pratap, B Rana Kumbha, C Rana Sanga, D Kunwar Durjan Singh.
इसका सही आंसर है बी यानी कि राणा कुंभा। क्वेश्चन नंबर नौ, जब एक चींटी काटती है तो किस अम्ल का रिसाव होता है? ए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, बी फॉर्मिक अम्ल, सी एसिटिक अम्ल, डी फास्फोरिक अम्ल। इसका सही आंसर है बी यानी कि फॉर्मिक अम्ल। क्वेश्चन नंबर दस, इटाई इटाई नामक बीमारी के लिए कौन सा धातु उत्तरदायी होता है? A cadmium, B nickel, C chromium, D पारा। इसका सही आंसर है ए यानी कि कैडमियम। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हैजा के रोगाणु की खोज किसने की थी? A Filippo Pacini, B Robert Koch, C M Laveran, D Felix Hoffmann. इसका सही आंसर है ए यानी कि फिलिप्पो पकिनी। क्वेश्चन नंबर बारह, नवमल्थुसियन सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ए रोजगार, बी गरीबी, सी संसाधन में कमी, डी आय। इसका सही आंसर है सी यानी कि संसाधन की कमी। क्वेश्चन नंबर तेरह, भारतीय संविधान का भाग चार किससे संबंधित है? ए संघ, बी राज्य, सी मौलिक अधिकार, डी राज्य के नीति निर्देशक तत्व। इसका सही आंसर है डी यानी कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व। क्वेश्चन नंबर चौदह, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? A Guru Nanak Dev ji, B Dayanand Saraswati, C Swami Vivekananda, D Raja Ram Mohan Roy. इसका सही आंसर है बी यानी कि दयानंद सरस्वती। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, टोडरमल किस मुगल शासक के प्रसिद्ध राजस्व मंत्री थे? A Shahjahan, B Bahadur Shah Zafar, C Akbar, D Aurangzeb. इसका सही आंसर है सी यानी कि अकबर। क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से किस स्थान पर गुरुत्वाकर्षण बल सबसे अधिक है? ए भूमध्य रेखा पर, बी कर्क रेखा पर, सी मकर रेखा पर, डी ध्रुव रेखा पर। इसका सही आंसर है डी यानी कि ध्रुव रेखा पर। क्वेश्चन नंबर सत्रह, पौधे का कौन सा भाग केसर देता है? ए जड़ें, बी पंखुड़ियां, सी तना, डी रंध्र। इसका सही आंसर है बी यानी कि पंखुड़ियां। क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्नलिखित में से कौन से वृक्ष वर्ष में एक बार अपनी पत्तियां गिरा देते हैं? ए पर्णपाती वृक्ष, बी शंकुधारी वृक्ष, सी सदाबहार वृक्ष, डी पर्णपाती वृक्ष तथा शंकुधारी वृक्ष दोनों। इसका सही आंसर है ए यानी कि पर्णपाती वृक्ष।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी मादा एनाफिलीज मच्छर के कारण होती है? ए चेचक, बी मलेरिया, सी काला ज्वर, डी हैजा। इसका सही आंसर है बी यानी कि मलेरिया। क्वेश्चन नंबर बीस, शुद्ध जल किस तापमान पर जम जाता है? A बत्तीस degree Fahrenheit, B zero degree Fahrenheit, C अड़तालीस डिग्री फ़ारेनहाइट, डी सैंतीस डिग्री फ़ारेनहाइट। इसका सही आंसर है ए यानी कि बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, लावणी लोक नृत्य भारत के किस राज्य से संबंधित है? A Maharashtra, B Gujarat, C Madhya Pradesh, D Uttar Pradesh. इसका सही आंसर है ए यानी कि महाराष्ट्र। क्वेश्चन नंबर बाईस, हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक है? ए श्वेत रक्त कोशिकाएं, बी लाल रक्त कोशिकाएं, सी प्लाज्मा, डी सभी विकल्प सही हैं। इसका सही आंसर है बी यानी कि लाल रक्त कोशिकाएं। क्वेश्चन नंबर एक, सतपुड़ा पर्यटन स्थल किस राज्य में स्थित है? A Madhya Pradesh, B Jharkhand, C Punjab, D Haryana. इसका सही आंसर है ए यानी कि मध्य प्रदेश। क्वेश्चन नंबर दो, लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? A Bihar, B Karnataka, C Maharashtra, D Manipur. इसका सही आंसर है डी यानी कि मणिपुर। क्वेश्चन नंबर तीन, बाउल गायन कहाँ का एक लोक रूप है? A Gujarat, B Bengal, C Karnataka, D Punjab. इसका सही आंसर है बी यानी कि बंगाल। क्वेश्चन नंबर चार, मीनाक्षी मंदिर किस राज्य में स्थित है? A Tamil Nadu, B Orissa, C Kerala, D Andhra Pradesh. इसका सही आंसर है ए यानी कि तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर पाँच, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु एजेंसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? A New York, B Vienna, C Paris, D Bern. इसका सही आंसर है बी यानी कि वियना। क्वेश्चन नंबर छः, बुद्ध ने अपना प्रथम धर्म संदेश कहाँ पर दिया था? A Rajgriha, B Pataliputra, C Gaya, D Sarnath. इसका सही आंसर है डी यानी कि सारनाथ।
क्वेश्चन नंबर सात, पंडवानी किस राज्य की प्रमुख कला शैली है? A Uttarakhand, B Chhattisgarh, C Madhya Pradesh, D Uttar Pradesh. इसका सही आंसर है बी यानी कि छत्तीसगढ़। क्वेश्चन नंबर आठ, बेगम अख्तर कला की किस विधा से संबंधित हैं? ए नृत्य, बी चित्रकला, सी संगीत, डी लोक कला। इसका सही आंसर है सी यानी कि संगीत। क्वेश्चन नंबर नौ, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया का वर्णन किस अनुच्छेद या आर्टिकल द्वारा किया गया है? ए अनुच्छेद अट्ठावन, बी अनुच्छेद इकसठ, सी अनुच्छेद चौसठ, डी अनुच्छेद सड़सठ। इसका सही आंसर है बी यानी कि अनुच्छेद इकसठ। क्वेश्चन नंबर दस, भूटान, चीन और म्यांमार की सीमा किस राज्य से जुड़ती है? A Paschim Bengal, B Sikkim, C Arunachal Pradesh, D Meghalaya. इसका सही आंसर है सी यानी कि अरुणाचल प्रदेश। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, संसद का वर्णन किस आर्टिकल में किया गया है? ए अनुच्छेद अट्ठावन, बी अनुच्छेद उन्यासी, सी अनुच्छेद एक सौ उनतीस, डी अनुच्छेद सौ। इसका सही आंसर है बी यानी कि अनुच्छेद उन्यासी। क्वेश्चन नंबर बारह, जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? A Parshvanath, B Rishabhdev, C Neminath, D Mahavir. इसका सही आंसर है डी यानी कि महावीर। क्वेश्चन नंबर तेरह, राजकीय उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश नियुक्त होने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? A Shweta Pathak, B Sunita Verma, C Leela Seth, D Antima Raj. इसका सही आंसर है सी यानी कि लीला सेठ। क्वेश्चन नंबर चौदह, हड़प्पा की सभ्यता किस युग की थी? ए नवपाषाण युग, बी पुरापाषाण युग, सी लौह युग, डी कांस्य युग। इसका सही आंसर है डी यानी कि कांस्य युग। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारत की जनगणना कितने वर्ष के अंतराल पर की जाती है? ए पाँच वर्ष, बी आठ वर्ष, सी दस वर्ष, डी बारह वर्ष। इसका सही आंसर है सी यानी कि दस वर्ष। क्वेश्चन नंबर एक, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? ए पाँच जून, बी चार मई, सी तीन जून, डी दो मई। इसका सही आंसर है ए यानी कि पाँच जून।
क्वेश्चन नंबर दो, मालाबार व्यंजन किस भारतीय राज्य से संबंधित है? A Chhattisgarh, B Meghalaya, C Kerala, D Sikkim. इसका सही आंसर है सी यानी कि केरल। क्वेश्चन नंबर तीन, जूट को किस नाम से जाना जाता है? A golden fibre, B silver fibre, C Lal fibre, D सफ़ेद फाइबर। इसका सही आंसर है ए यानी कि गोल्डन फाइबर। क्वेश्चन नंबर चार, चरक किस राजा का दरबारी चिकित्सक था? ए चंद्रगुप्त द्वितीय, बी बिंदुसार, सी कनिष्क, डी बिंबसार। इसका सही आंसर है सी यानी कि कनिष्क। क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? ए मौर्य वंश, बी गुप्त वंश, सी कुषाण वंश, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ए यानी कि मौर्य वंश। क्वेश्चन नंबर छः, 2024 में पैरालंपिक के कौन से संस्करण का आयोजन किया गया? ए पंद्रहवां, बी सोलहवां, सी सत्रहवां, डी अठारहवां। इसका सही आंसर है सी यानी कि सत्तरवां। क्वेश्चन नंबर सात, नालंदा महावीर स्थल किस राज्य में है? A Bihar, B Assam, C Haryana, D Paschim Bengal. इसका सही आंसर है ए यानी कि बिहार। क्वेश्चन नंबर आठ, रथ यात्रा उत्सव कहाँ मनाया जाता है? A Konark, B Puri, C Haridwar, D Dwarka. इसका सही आंसर है बी यानी कि पुरी में। क्वेश्चन नंबर नौ, अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ स्थित है? A Ajmer, B Delhi, C Fatehpur Sikri, D Agra. इसका सही आंसर है ए यानी कि अजमेर। क्वेश्चन नंबर दस, हम्पी उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? A Karnataka, B Manipur, C Bihar, D Orissa. इसका सही आंसर है ए यानी कि कर्नाटक। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.